आप बच्चे ठीक हो ना? चलो तो आज हम देखेंगे चेप्टर एट का सेकंड पार्ट, ओके, सो पेज नॉमबर 135, ओके, ओपेज नॉमबर आप अपने टेक्स्ट रुबुक जो है वो ओपेज कीजिएगा और पेज नॉमबर 135 देखिए, ओके, तो उसका नाम है दा लिटल बुली, क्या नाम है? लिटल बुली Do you know of any child who teaches others or pushes them around What would you call such a child? Do you know of any child who teaches? तो आपको पता है ना, teaches मिस तंग करना, चीडाना ऐसे कोई बच्चे को आप जानते हो या फिर कोई ऐसा लड़का जो pushes them around Pushes मिस धका मारना ओके, आजुबाजु में जो आपको धका मारता हो ऐसा कोई चाइल्ड आपको पता है जानते हो What would you call such a child? आप उस बचे को क्या कहकर बुलाओगे? ओके, तो आपने कभी देखा है? शायद आप कोई एक भी हो सकते हो राइट? नहीं? ओके, चालो Read this story and see how Harry a little boy troubles other children तो इस story में हम देखेंगे Harry को किसे देखेंगे? हरी जो एक छोटा सा लड़का है जो सबको तंग करता है ओके? चालो Once upon a time, not so very long ago there was a small boy called Harry Once upon a time means एक समय पर जादा समय नहीं था लेकिन कुछ समय पहले एक छोटा सा लड़का था और उसका नाम था हरी Although he wasn't very big, he was strong and he loved to tease all the boys and girls who went to the school with him तो देखा जाएं तो यह हरी जो है वो नहीं बड़ा था ठीके? बड़ा नहीं था लेकिन वो कैसे था? स्ट्रॉंग था ओके? स्ट्रॉंग मतलब पता है ना आप लोग को? तंदुरस, healthy तो वो and he loved to tease उसे क्या पसंद था? Tease means बच्चों को चिडाना जो बच्चे स्कूल ठीके? जो बच्चे स्कूल जाते थे उसके साथ उसे वो बहुती चिडाता था तंग करता था कोन? ये, hurry What he loved to do most was to pinch Pinch मतलब पता है ना आपको? क्या? मतलब की चिकोटी काटना means pinch करते हो जैसे की लोचना ठीके? वैसे वो pinch करता था देखो, पिक्चर में आपको दिखाई दे रहा है एक लड़की को pinch कर रहा है ओके? तो उसे मतलब की चिकोटी करना बहुती पसंद था He could make a big bruise appear in half a second He could make a big bruise bruise means injury means किसी को घाव देना वो उसे बहुती अच्छी तरह से आता था He could make a big bruise appear in half a second means half a second में वो किसी को घाव दे दे था वो उसे आता था किसे? इस हरी को Another trick he played was pricking people with a pin और उसके पास एक और trick थी और वो trick क्या थी? तो कि लोगों को prick करना Prick मतलब आपको पता है ना? मतलब की चुबाना वो क्या चुबा था था लोगों को? Pin वो दूसरी trick पहली जो थी वो थे pinch और दूसरा जो था वो pricking So, you can guess how all the children hated him तो आप इससे Guess मतलब अनुमान लगा सकते हो कि वो सब बच्चे जो थे उसे कितना नापसंद करते थे Hate They tried pinching him back but that was no good because he could always pinch harder They tried pinching him back मतलब की वो फिर प्रायतन करता था ये जो है They tried pinching him back but that was not no good because he could always pinch harder लेकिन जब हमें कोई pinch करता है तो हम return उसे pinch करना चाहते है चाहते है ना तो जैसे ये सब लोग उसे pinch करने जाते थे लेकिन वो उनसे होता नहीं था क्योंकि वो उनके लिए hard था उसे फिर pinch करना लोगों को भी hard लगता था दुबारा उसे They did not like telling their teacher because that was telling tales लेकिन ये बच्चों को जब वो pinch करता था प्रिक करता था तो ये लोग teacher को नहीं कहते थे क्योंकि वो उनके क्या लगता था कि वो एक telling tales मिंस किसी की शिकायत करना इसे लिए जो जिसको भी वो pinch करता था वो लोग teacher से शिकायर नहीं करते थे It so happened that the class went for a picnic to the seaside for a whole day All the children were more excited It so happened that the class went for a picnic ये जो है एक बार हुआ जब बच्चे जो थे वो कहाँ पिक्निक गए थे तब seaside मतलब समुद्र के कि ना रे All the children were more excited सभी बच्चे क्या थे उच्छाहित थे क्यों? क्योंकि वो लोग कहा जा रहे थे पिक्निक जा रहे थे और पिक्निक कहा था? seaside समुद्र के पास जो आपको भी पसंद होता है पता है ना आपको भी पसंद है पिक्निक जाना? Right? Okay तो महाँ पर ये हरी भी गया था जहाँ वो बच्चों को क्या करता था? tease means चिडाता था ठीक है? और ये सब को ये क्या करता था? तांग करता था कोन? हरी On that day the sun shone bright and all the children were wild with excitement They crowded into the train and sat down but nobody wanted to sit next to हरी because he always pinched तो जिस दिन ये लोग महा पिक्निक में गये थे ठीक है? तो जब महा पर क्या था? The sun shone bright धूब ज़ादा थी और children सब जो थे वो क्या हो गये थे? उच्छा ही तो हो गये थे ठीक है? धूब ज़ादा थी और ये लोग थोड़े से ठके हुए जैसे थे They crowded into train and sat down मज़ा आ रहा था लेकिन फिर भी वो लोग को क्या आ रहा था? मज़ा आ रहा था Crowded Crowded means यहाँ ये सब लोग क्या हो गये थे? एकठा हो गये थे ठीक है? फिर सब लोग कहां एकठा हुए? ट्रेन के पास और सब उसमें बैठ गये लेकिन कोई भी हरी के पास बैठना नहीं चाहता था क्योंकि वो हमेशा क्या करता था? सबको पिंच करता था means चिकोटी करना ओके? चिकोटी काटना वो ऐसे करता था इसी दिए कोई भी हरी के पास नहीं बैठा जब लोग ट्रेन में बैठे वो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है देखो ट्रेन में जब हरी जो है वो अकेला बैठा हुआ है तो फिर जब यो लोग एराइड मेंस पहुँच गए कहां पहुँच गए? समुद्र के किनारे तो सभी लोग क्या किये? उसमें से कूद गए किसमें से? ट्रेन में से कैसे कूदे? बहुत जोर से एंजोई करते करते वहां से ही वो लोग कूदे डाउन टू धा सैंड्स थे रेजड सैंड्स मतलब रेती रेती के और ये लोग क्या करे? यहां रेजड मिंस दोड़ना ठीक है? तो वो लोग किसके और दोड़े? आपको पता है ना समुद्रे के किनारे क्या होती है? माटी होती है, सैंड होती है होती है ना रेती? तो रेती के और सब बच्चे जो है उस तरफ दोड़े और सब हाथ में हाथ मिला कर चल रहे थे लेकिन किसी ने हरी का हाथ नहीं पकड़ा नोबडी वेंट नियर हिम और कोई भी उसके पास नहीं गया किसके पास? हरी के पास हरी वोज एंग्री तो अब यहां हरी जो है वो क्या हो गया है? घुसा हो गया है तो वो किसके किनारे गया? वो जो रेती होती है ना वो रेती के किनारे पर गया और rocky pool यहां rocky pool means small body of still water जो पूल होते हैं छोटे छोटे से पता है आपको जो पथर से ठोडे से पूल जैसे बने हुए रहते हैं जिसे हम कहते हैं कुंड उसके पास गया और अपने आप अकेला वहां बैठ गया तो फिर दोपर का समय हो गया तो हम लोग भी अपना टिफिन ले जाते हैं तो वो भी अपना टिफिन ले गया था टिफिन खोला और देखा खाना तो बहुती अच्छा था देर वर टो हाड बॉल एक्स, सिक्स जाम सैंडविजेश, त्री पीस ओफ ब्रेड और बटर, एजिंजर केक और बार अफ चोकलेट तो उसके जो टिफिन बोक्स था उसमें क्या था दो अंडे थे उबले हुए और सिक्स जाम की सैंडविजेश थी सैंडविज और जाम दो लगाए हुए और त्री प्रीस ओफ बेड और बटर, ब्रेड और बटर लगाए हुए भी तीन पीसे थे और जिंजर केक था उसके पास और चोकलेट भी थे, He would eat it all by himself, he would not offer anything to anyone, तो फिर वो सब कुछ जितना लंच बोक्स में था, वो सब कुछ वो अकेला खा गया, उसने किसी को offer, offer means जैसे हम साथ में बैठते हैं तो बोलते हैं न, yellow, yellow, तो उसने किसी के साथ शेर भी नहीं किया, किसने? हारी ने, ओके? तो अब हम देखते हैं page number 137 Just as he was beginning on the X, he heard a hoarse voice near him, तो जब वो, just as he was beginning on the X, मतलब कि जब वो X के और शरुवात कर ला था, उसने एक आवाज सुने, उसके पास, और वो जो आवाज थी, वो hoarse आवाज, means rough, rough आवाज हाई, good morning, आवाज किया थी? Good morning, I am so pleased to meet a boy like you, हरी turned around and stayed in fright, whatever do you think he saw, तो फिर जो पीछे से जवाज है, उसने कहा, मैं बहुत ही खूश हूँ तुम जैसे लड़कों से मिल कर, तो हरी ने पीछे की और मुडा और देखा, तो यहाँ पीछे की और मुडा और देखा, और वो डर भी गया उसे देखकर, आप अंदाजा लगा सकते हो, कि उसने क्या देखा होगा, हरी saw a monster crab walking sideways out of the pool, जो कुंड के पास जहाँ बैठा था तो उसने देखा एक monster crab, क्या देखा उसने, monster crab, मतलब कि वो बहुती बड़ा सा crab था, crab मतलब आपको पता है न, ओके जो देखो पानी में उसके कितने सारे means एकदम बड़ा सा था, उसे वो देखा, कहा देखा, एक जहाँ वो कुंड के पास बैठा था, महा पर, his eyes were on the ends of short talks and he looked most queer, तो उसने जो उसके eyes थी वो देखी, कहा देखी, short stalks, कहा पर देखी, stalks means stems, stems जो होते है न, देखो उसके नीचे दिखरा है, बता है, ठीक है, stalks मतल जबकि उसके जो stems होते है, उसे कहते है हम हिंदी में tongue-tall and he looked most queer, queer means अजीब दिख रहा था, कौन ये जो animal है, जो आपको दिखाई दे रहा है, monster crab, वो उसके हात जो पेस stem था और वो दिखने में भी अजीब था, he held out his front claw to hurry, he held out his front claw, देखो उसके आगे के claw, मतलब की जो उसका हात था उसमें से, उसने उसके हात को पकड़े रखा है, claw, but to his surprise and anger, the crab opened his pincers and nipped his hand so hard that the little boy yelled, means देखो, वो अपने मूं की और जैसा है, उससे उसका हात पकड़ लिया, ठीक है, और क्या किया, and nipped his hand, nipped means मुं में डाल दिया, और फिर देखा, वो बहुती hard था, hard से उसे उसे पकड़ लिया, और काटने लगा, तो यहाँ boy जो है, वो yield means, चिलाने लगा, क्यों, क्योंकि वो monster कर अपने उसके हात को पकड़ लिया था, इसलिए, and here is my good cousin, said the crab pleasantly, and to hurry's horror, he saw a large sandy lobster crawling heavily out of the pool, तो फिर उसने उस क्रब ने कहा, देखो, यह मेरा cousin है, देख रहे हैं, पिक्चर में उसको side में दिखाई दे रहा है, ओ, यह मेरा cousin है, और यह भी तुम्हें मिलने के लिए उत्सा ही थे, तो हरी उसे देखर और भी डर गया, तो उसने एक, large sandy lobster crawling heavily out of the pool, means cousin भी है, और वो है, जो है, वो, पूल, means कुंड से बाहर आ रहा था, कुंड से बाहर आ रहा था, ठीके, Before the little boy could stop him, the lobster took his hand in his great pincher like locks and pinched it so hard that the hari yielded pain, तो फिर before the little boy could stop, की वो, जो, यह हरी उसे stop करे, उसे पहले उस लब्सटोर ने क्या किया, उसका हाथ ले लिया और जोर से pinch किया, Like a cloth and pinched it so hard इतना जोर से किया कि हरी जो हे वो जोर जोर से चिलाने लगा क्यों चिलाने लगा? क्योंकि उसे दर्द हो रहा था ठीके क्या हो रहा था? दर्द हो रहा था किसने पकड़ लिया था उसे? Crab means बहुती बड़ा था Monster उसकी तरह था और उसे उसे क्या हो रहा था? डर तो लग रहा था लेकिन साथो साथ उसने उसका हाथ जो था वो पकड़ लिया और उसे पींच जो था वो जोर से किया तो वहा हरी जो हे वो चिलाने लगा पेन हो रहा था इसे लिए चलो आप नेक्स Then he stayed at the pool in surprise for out came sandy colored scrims and prams, more crabs and another large lobsters and they pricked hurry till he was soon black and blue with their pinching तो फिर देखो उतनी देर में ही उसने देखा किस की और देखा? पूल की और देखा और उसे देखर surprise हो गया क्यूंकि वहां से उस जो माटी थी उसमें से color of colors के सभी prawns, scrims ये जो सब कुछ prawns मतलब समुदरी मचलिया समुदरी केकडे स्क्रिप्स मतलब समुदरी केकडे और lobster means jinga selfish बोलते है ठीके वो सब उसमें से आने लगे और उसने जब तक हरी को prick किया जब तक कि वो black और blue ना हो जाए black और blue हो गया तब तक ये लोगों ने उसे क्या किया pinch किया Don't you like it? said all the creatures in surprise Why we were told you would love to see us because you were a champion pincher and pricker yourself Come come join in the fun Don't you like it? तुमें पसंद नहीं आया ये सब किसने कहा Creatures Creatures मिन्स यहाँ प्राणियों जो थे उन्होंने कहा Why? We were told you तुमें तुमने कहा था कि तुमें pinching जो हे वो पसंद है और तुम pinching के champion हो ठीक है? तो आओ हमारे साथ तुम joint हो जाओ मज़ा आएगा Harry lept to his feet crying loudly Harry lept to his feet तो Harry जो हे वो क्या हो गया? Lept means jumped उसकी feet की और jump किया और जोर से रोने लगा His lunch rolled into the pool की वो एक शुरू किया ही था और अपने कूदा तो उसका जो टिफिन बोक्स था वो पूल की और गीर गया And when the crabs and lobster saw it they ran to it and began to feast eagerly Harry saw that they had forgotten him for a time and he turned and ran for his life tears screaming down his cheeks तो फिर Harry ने देखा की वो जो उसका डबा गिर गया था पाने की पूल की और तो वो सभी ने वो खाना देखकर दो मिनेट के लिए तो ये Harry को भूल गये तो Harry जो है वो वहाँ से भाग गया अपनी लाइफ बचाने के लिए and tears streaming down his cheeks chicks मतलब उसके गाल के और से आसु जो है वो बहने लगे थे ठीक है वो जब वहाँ इस तरह से भाग रहा था They only did to me what I keep doing to the other children he thought they only did to me वो जो वो लोगों ने किया मुझसे मैं वैसे ही सभी दूसरों बचों के साथ करता था ऐसे कौन सोचने लगा Harry but how it hurt and how I hated those crabs and lobstors ओ देखो जब ये प्राणियों ने मुझे पींच किया तो मुझे कितना दर्द हुआ मैं उन्हें पसंद नहीं करता हूँ किसे पसंद नहीं करता है ये ये लोब्स्टोर में वो जींगा ठीक है और मचलियां जो होती है उससे मैं पसंद नहीं करता क्योंकि वो मुझे बहुत ही hurt करते थे I suppose the other children hate me too तो मैं ये भी कह सकता हूँ कि जो दूसरे बच्चे है जब मैं उन्हें पिंच करता हूँ तो वो भी hurt होते है मुझसे उसी लिए वो मुझे नापसंद करते है Well, I jolly well shouldn't pinch or prick anyone तो फिर उसने कहा कि आज से मैं किसी को pinch नहीं करूँगा किसने कहा? Harry ने कहा Okay children's किसी को हम हैरान नहीं कर सकते तंग नहीं करना चाहिए चाहिए तंग करना नहीं चाहिए बलकि हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए Okay children मजा आ गया ना आपको Harry के बारे में सुनकर तो हम Harry बनना चाहते है No, very good नहीं बनना चाहते है हम अच्छे बच्चे है है ना अच्छे बच्चे तो यहाँ पर हम लोग का जो चैप्टर है वो खतम हो गया है आप इसे पढ़ लिजिएगा आपको कोई भी डाउट्स हो तो पेंसिल से अंडरलाइन करके जूम मीटिंग में मुझे पूछिएगा Okay children Thank you very much Have a nice day